नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक धमाकेदार इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। कल यहाँ पे एक शेयर के अंदर जो है ट्वेंटी परसेंटेज का Upper circuit आसानी से लग सकता है। कल नौ बजे का आप लोग जो है ALARM लगा लीजिए। BUYBACK एक कंपनी ने ज़बरदस्त घोषणा की है। सात सौ छब्बीस रुपये के करीब एक शेयर ट्रेड हो रहा है आज के दिन, जब इसकी क्लोजिंग हुई है सात से सात सौ छब्बीस रुपये के करीब। आज ही के दिन बोर्ड मीटिंग थी इस कंपनी की और कंपनी ने ज़बरदस्त BUYBACK की घोषणा की है और कंपनी का कहना है बोर्ड का कि शेयर होल्डर का अप्रूवल मिल जाता है तो नौ सौ रुपये पर शेयर के हिसाब से शेयर्स जो हैं यहाँ पे कंपनी बाय कर सकती है जैसे ही अप्रूवल मिल जाता है। तो दोस्तों, कौन सी है ये कंपनी, क्या इसकी घोषणा है, क्वार्टरली रिजल्ट्स इसके कैसे रहे हैं, वो सारे के सारे आप लोगों को बताना चाहूँगा। तो सबसे पहले तो हम इस कंपनी के क्वार्टरली परफॉर्मेंस के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि किसी भी कंपनी की अर्निंग्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहती हैं उसके BUYBACK, उसके Split, Bonus या डिविडेंड से। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इस कंपनी के इनकम के बारे में। तो इनकम जैसे ही हम लोग यहाँ पे देखते हैं, थोड़ा सा जूम इन करना चाहूँगा, तो इनकम देख लीजिए, जो ये वाला कॉलम है ये सितंबर 2000, जून 2021 का कॉलम है, ये सितंबर 2021 का कॉलम है और ये जो कॉलम है ये सितंबर 2020 का कॉलम है। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देखेंगे कंपनी का आप लोगों को टोटल इनकम दिखाई देगा। तो टोटल इनकम हम लोग देखेंगे सितंबर 2020 के क्वार्टर में ग्यारह हज़ार एक सौ इकसठ करोड़ रुपए के जो है कंपनी ने यहाँ पे एक सौ इकसठ करोड़ रुपए, थोड़ा सा माफ़ कीजिएगा, ये जो वैल्यू लिखी गई है लाख रुपीज़ में है, तो eleven thousand one hundred and sixty one lakh rupees का जो है 2020 सितंबर के क्वार्टर में टोटल इनकम हुई थी कंपनी की। अगर बात करें इस क्वार्टर की, यानी कि सितंबर 2021 में, तो ये वैल्यू इंक्रीज़ हो गई है, आप लोग देख सकते हैं 11,407 लाख रुपए के करीब एक जो है वैल्यू आ गई है टोटल इनकम। लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर जब हम लोग देखते हैं, जून क्वार्टर से इसको कंपेयर करते हैं, तो यहाँ पे डिक्रीज़ थोड़ा सा देखने के लिए मिला है। कंपनी के एक्सपेंसेस के अंदर कंपनी ने बहुत अच्छा काम किया है। अगर सितंबर 2020 की बात करें तो 9,207 लाख रुपए का जो है एक्सपेंडिचर हुआ था, लेकिन एक्सपेंसेस अगर बात करें सितंबर 2021 में तो 8,510 लाख रुपए का हुआ है, यानी कि ईयर ऑन ईयर यहाँ पे कंपनी ने अच्छी परफॉर्मेंस दी है और कंपनी का जो एक्सपेंस था, एक्सपेंस के ऊपर कंट्रोल रखा है। अब मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कंपनी का प्रॉफिट। तो जब कंपनी का एक्सपेंस कम हो गया है तो कंपनी के प्रॉफिट में अच्छी खासी बढ़ोतरी हुई है। सितंबर 2020 में 1390 लाख रुपए का टोटल प्रॉफिट बना था कंपनी का, लेकिन आप लोग देखेंगे सितंबर 2021 में तो दो हज़ार एक सौ लाख रुपए का टोटल प्रॉफिट बना है। तो कंपनी ने बहुत अच्छा काम किया है, कंपनी की परफॉर्मेंस अच्छी रही है, कंपनी ने एक्सपेंसेस अपने कम किए हैं। अब अर्निंग पर शेयर के बारे में बात कर लेते हैं। अर्निंग पर शेयर अगर आप लोग देखेंगे पिछले साल सितंबर क्वार्टर में 7.47 रुपीज़ का था और इस साल के बारे में बात करें तो 12 रुपीज़ का है, यानी कि कंपनी ने अगेन अच्छा काम किया है। ये तो रहे कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में बात। कंपनी का नाम बताना चाहूँगा एमपीएस लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, एमपीएस लिमिटेड की आज बोर्ड मीटिंग थी। इस बोर्ड मीटिंग के जो बोर्ड मीटिंग का मेन एम था, एक तो यहाँ पे BUYBACK की घोषणा की जानी थी, उसके कंसिडर किया जाना था, और दूसरी जो चीज़ थी क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। तो देख सकते हैं आप लोग 27 अक्टूबर की ये घोषणा है, एनएसई बीएसई दोनों को ये लेटर लिखा गया है। अब मैं BUYBACK के बारे में आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। कितने शेयर जो हैं BUYBACK यहाँ पे किए जाएंगे, नौ लाख चौवालीस हज़ार चार सौ चौवालीस शेयर जो हैं कंपनी यहाँ पे BUYBACK करेगी। जो टोटल इक्विटी शेयर कैपिटल है कंपनी का, उसका 5.23 परसेंटेज जो है यहाँ पे BUYBACK करेगी कंपनी। तो आप लोग सोच सकते हैं कि ज़बरदस्त ये एक BUYBACK है। BUYBACK का क्या, अ, तरीका होता है वो भी मैं आप लोगों को बता दूं। यहाँ पे करना क्या होता है शेयर होल्डर्स को कि जैसे कंपनी BUYBACK, अ, करती है तो एक RECORD डेट बताई जाएगी कि उस RECORD डेट के दिन जो है किस जिन शेयर होल्डर के पास शेयर होंगे वो अप्लाई कर सकते हैं BUYBACK के लिए। उसके बाद आप लोगों को अप्लाई करना होगा और फिर कंपनी का जो मैनेजमेंट है वो शेयर्स को बाय करता है, जो कि एक, अ, फिक्स्ड प्राइस होता है। उसके ऊपर फिक्स्ड प्राइस कंपनी ने रखा है नौ सौ रुपये का। तो नौ सौ रुपये का जो ये प्राइस रखा गया है बहुत ही ज़बरदस्त है, क्योंकि आज शेयर की जो क्लोजिंग हुई है सात सौ छब्बीस रुपये के ऊपर हुई है और नौ सौ रुपये आप लोग यहाँ से देखें तो लगभग एक सौ तिहत्तर रुपये और एक सौ चौहत्तर रुपये के करीब यहाँ पे, अ, डायरेक्टली एक सौ चौहत्तर रुपये का बेनिफिट शेयर होल्डर को यहाँ पे आसानी से हो सकता है। अगर इसको आप परसेंटेज वाइज निकालेंगे तो ऑलमोस्ट 23% के करीब ये निकल के आता है। तो कल आसानी से इस शेयर के अंदर जो है 20% का Upper circuit भी देखने के लिए मिल सकता है। हाँ, यहाँ पे जो सर्किट बैरियर है, इनकेस अगर 10% का हुआ तो 10% ही लगेगा, अगर 20% का सर्किट बैरियर हुआ तो 20% यहाँ पे लगने की उम्मीद है, क्योंकि नौ सौ रुपये पर इक्विटी शेयर के हिसाब से BUYBACK की घोषणा कंपनी के द्वारा की जा चुकी है। इस पूरे के पूरे पैराग्राफ को आप पूरा का पूरा रीड आउट कर सकते हैं। तो ये तो रही कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स और BUYBACK के बारे में बात। अब हम, अ, कंपनी की जो है प्रीवियस, अ, जो, अ, फाइनेंशियल आंकड़े हैं, कंपनी की परफॉर्मेंस है, उसको थोड़ा सा चेक कर लेते हैं। एमपीएस लिमिटेड कंपनी का नाम है। जी हाँ दोस्तों, एमपीएस लिमिटेड ये मान लीजिए टेक्नोलॉजी बेस्ड, सॉफ्टवेयर बेस्ड एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करती है अपने कस्टमर्स को एमपीएस लिमिटेड। तो कंपनी का रेवेन्यू देखेंगे 2020 में 331 करोड़ रुपए का, 2021 में देखा जाए तो 422 करोड़ रुपए का। नेट प्रॉफिट कंपनी का डिक्रीज हुआ है, लेकिन कंपनी एक छोटी कंपनी, स्मॉल कैप कंपनी है, अच्छा काम कर रही है। 2020 में 59 करोड़ रुपीस का रेवेन्यू जनरेट किया और 2021 में 58 करोड़ रुपीस का रेवेन्यू जो है कंपनी ने जनरेट किया था। यहाँ पे आप लोगों को शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाना चाहूँगा। शेयर होल्डिंग पैटर्न में जो मैक्सिमम शेयर्स हैं आप लोग देखेंगे ऑलमोस्ट 68% की शेयर होल्डिंग है, वो अभी भी जो है Promoter के ही पास है, यानी कि Promoter के पास मैक्सिमम शेयर होल्डिंग है। तो अभी भी कंपनी के Promoter को यहाँ पे लगता है कि अच्छी खासी ग्रोथ हो सकती है। उसके बाद अगर हम लोग देखें FII के पास, तो FII के पास भी अच्छी खासी शेयर होल्डिंग है, 5.34 परसेंटेज की शेयर होल्डिंग। आप लोगों को ऐसी कंपनियां कम ही मिलेंगी जो कि स्मॉल कैप कैटेगरी की हों और उनके अंदर जो है अच्छा खासा FII ने होल्डिंग बना रखा हो। DII के पास 1.2 परसेंटेज का और पब्लिक के पास रिटेल निवेशक जिनमें कि आप और हम लोग आते हैं 25 परसेंटेज की शेयर होल्डिंग है। कंपनी का नाम एमपीएस लिमिटेड है। कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन मात्र 1312 करोड़ रुपए का। फेस वैल्यू शेयर की दस रुपये की है। R O C twenty four percentage का, रिटर्न ऑन इक्विटी 16 परसेंटेज के आसपास का है। अगर कंपनी का हम लोग यहाँ पे डेट देखें तो मात्र 18 करोड़ रुपीस का, फ्री कैश फ्लो 92 करोड़ रुपीस का है, तो ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। प्रॉफिट ग्रोथ कंपनी की अच्छी खासी 13 परसेंटेज की और सेल्स ग्रोथ भी कंपनी की अच्छी है 39 परसेंटेज के करीब। नेट एनुअल प्रॉफिट भी कंपनी का अच्छा खासा है। तो कंपनी के सारे के सारे फाइनेंशियल आंकड़े जो हैं अच्छे हैं और अब कंपनी ने यहाँ पे एक ज़बरदस्त बाई बैक की घोषणा की है। आप लोग देखेंगे सात सौ सत्ताईस रुपये के करीब का ये शेयर आज क्लोज हुआ है और नौ सौ रुपये पर इक्विटी शेयर के हिसाब से जो है कंपनी बाय करना चाहती है। कंपनी के अगर प्रोज देखे जाएं तो company is almost debt free, जो कि मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूं, और company is expected to give a good quarter. वहीं कॉन्स की बात करें तो कुछ भी नहीं है। अगर आपको कुछ लगता है तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। इस कंपनी के अंदर आप लोग देखेंगे जब इस कंपनी के रिजर्व्स और इस कंपनी के बोरोविंग्स एमपीएस लिमिटेड के, तो कंपनी के अंदर जो है रिजर्व्स हर साल इंक्रीज हुए हैं। आप लोग देख सकते हैं तीन सौ तिरसठ करोड़ रुपए के यहाँ पे रिजर्व्स हैं। बोरोविंग कंपनी की जीरो हुआ करती थी, लेकिन अभी हाल ही में 19 करोड़ रुपीस की बोरोविंग है, जो कि मैं कहता हूँ कुछ ज़्यादा है नहीं। एमपीएस लिमिटेड आज की डेट में लगभग डेढ़ प्रतिशत के करीब ये शेयर ऊपर गया था। आज ये घोषणा हुई है, कल अच्छी खासी उछाल आप लोगों को देखने के लिए मिल सकती है। लॉन्ग टर्म का चार्ट जब हम लोग इस शेयर का देखते हैं तो कुछ खास अट्रैक्टिव मुझे नहीं लगा, लेकिन इस शेयर के अंदर जो मुझे सबसे अच्छी चीज़ लगी, जब भी इस शेयर के अंदर गिरावट होती है, शेयर के अंदर उछाल उतना ही ज़बरदस्त आता है। ये 2008 का फाइनेंशियल क्रैश है, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद की रिकवरी आप लोग ज़बरदस्त देखने के लिए मिलेगी। ये यहाँ पे जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है कोरोना काल की गिरावट है और उसके बाद की ये ज़बरदस्त रिकवरी है। तो एमपीएस लिमिटेड जैसे कि मैंने बताया आप लोगों को एक बिजनेस कंटेंट सोल्यूशन प्रोवाइडर है, प्लेटफॉर्म सोल्यूशन प्रोवाइडर है, ई लर्निंग सॉल्यूशन देता है, डाटा प्रोसेसिंग करनी है, होस्टिंग करनी है, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग करनी है, कंसल्टेंसी और रिलेटेड एक्टिविटीज़ में ये कंपनी काम कर रही है। तो ज़बरदस्त मुझे लगता है ये BUYBACK ऑफर है एमपीएस लिमिटेड के अंदर। अगर दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और एक चीज़ कहना चाहूँगा, बगल में जो बेल का आइकन है उसे प्रेस कर दीजिएगा। इससे होगा क्या कि शेयर मार्केट के लेटेस्ट अपडेट आप लोगों तक पहुँचते रहेंगे और हम लोगों को भी इंकरेजमेंट मिलेगा और अच्छे अच्छे वीडियोज़ बनाने के लिए। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में दोस्तों जो है पाँच लिंक दिए गए हैं, Upstox, Zerodha, aliceblue, Angel Broking and Profitmart. सभी के लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें सभी की सर्विसेज। आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।